मधवापुर प्रखंड के तरईया गाउं में दिपावली की साम अचानक सौट सर्किट से अगलगी की घटना होने से अफरा तफरी का महोल कया हो गया अगलगी के कारण लाखो रुपे की संपत्ति के नुक्सान का अनुमान लगया जा रहा है मिली जानकारी के नुसार्दी पावली की साम तरईया गाउं निवासी केदार महतो के दो घर में अचानक सौट सर्किट से आगलग गई देखते ही देखते घर धुदू कर जलने लगा आनन फानन में ग्रामने को स्ताहियोग से किसी तरह आग पर काबू पाया गया हाला कि इस आगलगी की घटना में किसी की हाताहत होने की सूचना नहीं है इस घटना में दो पलंग, एक हीरो गलैमर बाइक, दो पंख, चार कूरसी, अनाज, कपरा वा अन्ने फरनीचर समेत, अन्ने सामान जलकर बुरी तरह नश्ट हो गया पिरित ने 5-6 लाग रुपे की संपत्ती जलकर खाक होने की बात कई है समाज से भी मनीश जहा ने प्रसासन से पिरित परिवार को उचित मुअबजा देने का आगरह किया है इस बावत अंचला अधिकारी रामकुमार पासवान ने कहा कि घटना की जाच के लिए राजस्तो करमचारी को भेजा गया है आगलन के बाद मुअबजे की पहल किया जाएगा कि अगला ंति बाद मुझाखके लोगे है चालियो कि अल correl में आगला है मisticला आया क्सान सान स्क उप्रम को भ्याखत के बाद में पूजा अञा ओभये के बूजे कहली काल में आगला है अगला पता ने चललाकि होल्ग को ठीक कैम आगले वा सब नुक्सान भेल है नुक्सान भेल है गाड़ी गलाइमर चावल कपड़ा दुग पंखा पैसा तो कत गेल लिए अहां के पता नी चला है अभी तक कोई सरकारी तरफ से कोई आएला अभी तक नहीं आएला अभी तक अभी कुछ नहीं कहला है अभी कुछ नहीं कहला है